नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में subject code B P S E one four three chapter number nine की चर्चा करेंगे। इससे पहले आठ चैप्टरों की वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, तो यदि आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है तो सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुनिए। चीज़ें समझ में आ रही हैं नहीं आ रही हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िए। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम पढ़ने वाले हैं पार्टी सिस्टम। तो जैसे कि आपने देखा होगा हमारे देश में राजनीतिक दल किस प्रकार से देश की राजनीति को कंट्रोल कर रहे हैं। हर दिन एक नया राजनीतिक दल और एक नई फिलॉसफी वो देता है, एक नई विचारधारा हमें दे रहा है वो, और कहीं ना कहीं उसका उद्देश्य सिर्फ इतना सा है कि हम उसकी विचारधारा में आ जाएं और परिणामस्वरूप वो सत्ता की प्राप्ति कर ले। इससे पहले चैप्टर की शुरुआत करें उससे पहले सबसे पहले जानते हैं कि राजनीतिक दल है क्या, पार्टी सिस्टम है क्या। तो देखो, सत्ता की प्राप्ति के उद्देश्य से बनाया गया एक समूह राजनीतिक दल कहलाता है। सत्ता की प्राप्ति के उद्देश्य से बनाया गया एक समूह क्या कहलाता है? राजनीतिक दल कहलाता है। यानी कि अन्य समूह और राजनीतिक समूह में क्या अंतर है? अन्य समूह और राजनीतिक समूह में इतना अंतर है कि अन्य समूह सत्ता प्राप्ति का उद्देश्य नहीं रखते। जैसे कि आपको मैच खेलना है और ग्यारह लोगों को आपने इकट्ठा किया और मैच खेलना शुरू कर दिया, आप पॉलिटिकल ग्रुप नहीं है। लेकिन आपने एक समूह बनाया सत्तर लोगों का और दिल्ली के विधानसभा चुनाव में आप क्या कर रहे हो, चुनाव लड़ रहे हो, और आपका उद्देश्य है कि मैं सत्ता प्राप्ति कर लूँ, मैं सीएम बन जाऊँ। आप पॉलिटिकल ग्रुप हो। यानी कि आपसे कोई पूछे राजनीतिक दल क्या है, तो आप बताओगे एक ऐसा समूह जिसकी अपनी एक विचारधारा हो, जिसका उद्देश्य सत्ता की प्राप्ति हो, वो समूह पॉलिटिकल समूह कहलाएगा, वो एक पॉलिटिकल पार्टी कहलाएगा। अब पार्टी सिस्टम क्या होता है, तो किसी देश में आप देखोगे एक ही पार्टी शासन कर रही है, जैसे कि चाइना, तो हम क्या कहेंगे, एक दलीय व्यवस्था है यहाँ पर, वन पार्टी सिस्टम है यहाँ पर। लेकिन आप कुछ देश देखोगे जैसे अमेरिका, ब्रिटेन, यहाँ पर दो ही पार्टी शासन करती हैं। तो दो पार्टियां जो हैं, जिस देश में केवल दो ही पार्टियां हों और राजनीतिक दल ना हो, तो हम ये कहेंगे वहां पर क्या है, द्विदलीय व्यवस्था है। लेकिन बहुत सारे दलों किसी देश में, तो हम क्या कहेंगे, बहुदलीय व्यवस्था है। क्या भारत में एक दलीय व्यवस्था है? आप कहेंगे नहीं, भारत में तो बहुदलीय व्यवस्था है। लेकिन मैं आपको बताता हूं, एक दलीय व्यवस्था का मतलब ये भी नहीं है कि सिर्फ एक ही दल होगा। हमारे देश में बोला जाता है कि कांग्रेस ही शुरुआत में थी, तो हम कहते हैं वो जो दौर था वो एक दलीय व्यवस्था का दौर था। आज सिर्फ कांग्रेस और बीजेपी का नाम ही आप सुनते हैं, तो हम कहेंगे दो ही दलीय व्यवस्था का दौर है। लेकिन बहुत सारे राजनीतिक दल हैं, तो हम कहेंगे बहुदलीय व्यवस्था का दौर है। तो चलिए यही चीज़ें जानते हैं इस चैप्टर में और भी खुलकर, आशा है चीज़ें आपको समझ में आएंगी। तो सबसे पहले यहाँ पर राजनीतिक दल का अर्थ बताया जाएगा और दलीय व्यवस्था के बारे में बताया जाएगा, जिसको मैंने ऑलरेडी पहले से बता दिया, फिर भी आपकी किताब से पढ़ देता हूँ, नहीं तो आप कहेंगे किताब से तो कुछ बता नहीं रहा है। तो देखिए, बहुत सारे राजनीतिक वैज्ञानिक हैं जिन सबकी एक ही राय है कि राजनीतिक दल एक ऐसा संगठन है जिसका उद्देश्य यह है कि हम एक प्रतिनिधियों के माध्यम से सरकार में शामिल होंगे या सरकार बनाएंगे, और इनका प्रमुख उद्देश्य होगा सत्ता की प्राप्ति।
इसमें वो लोग अपनी अपनी पार्टी से उम्मीदवारों को खड़ा करेंगे, उम्मीदवार चुनाव लड़ेंगे और वो लोग जो ग्रुप में जीतेंगे उन्हीं की सरकार बनेगी। दलीय व्यवस्था की अगर बात की जाए तो एक दलीय व्यवस्था के अंदर एक दल की बात की जाता है और अन्य दलों की अनुपस्थिति होगी। अगर होंगे भी अन्य दल तो उनका कोई महत्व नहीं होगा। द्विस्तरीय व्यवस्था में दो दलों की उपस्थिति होगी, जबकि बहुदलीय व्यवस्था में अनेक राजनीतिक दल होंगे। ये चीज़ हमने पहले समझ ली। इसके अलावा एक चुनाव आयोग होगा जो समय समय पर चुनाव करवाएगा, यानी कि एक इलेक्शन कमीशन होगा जो टाइम टू टाइम चुनाव करवाएगा। हर पाँच साल में जैसे कि देश में चुनाव होते हैं, टाइम से पहले सरकार गिर जाए तो छह महीने के अंदर आपको दोबारा चुनाव करवाने पड़ेंगे। आगे हम बात करने वाले, ये तो बात पर कर ली हमने राजनीतिक दल क्या होता है, ये समझ लिया हमने पार्टी सिस्टम क्या होता है। आगे हम बात कर रहे हैं भारत में कांग्रेस की। तो देखिए, भारत आज़ाद हुआ 1947 में, हम सभी को पता है, लेकिन 48, 49, 50 और 51 में चुनाव नहीं हो पाए क्योंकि बहुत सारे रीज़न थे। देश अभी अभी आज़ाद हुआ है, राज्यों की सीमाएं तय नहीं है, वोटर लिस्ट नहीं बनी है, इलेक्शन कमीशन नहीं बना है, चीज़ें कैसे हों ये सिस्टमेटिक वे में चीज़ें आगे चल रही हैं। 1950 में इलेक्शन कमीशन बनता है और 1952 में पहली बार चुनाव होते हैं। हालांकि चुनाव की शुरुआत अक्टूबर 1951 से हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ बावन का चुनाव कहा जाता है क्योंकि फरवरी उन्नीस सौ बावन में चुनाव खत्म हुए थे। 1952 में क्या हुआ, सरकार बनती है कांग्रेस की। 1957 में भी सरकार बनती है कांग्रेस की। 1962 में भी सरकार बनती है कांग्रेस की। यानी कि तीनों आम चुनाव में अगर आप कॉमन चीजें देखोगे तो कांग्रेस जीतेगी और अच्छी मेजोरिटी से जीतेगी और प्रधानमंत्री के रूप में होंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू। इवन जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हो जाएगी तो लाल बहादुर शास्त्री जी आएंगे, उनकी मृत्यु हो जाएगी तो इंदिरा गांधी जी आएंगी। तो इंदिरा गांधी के टाइम पे भी कांग्रेस ही जीतेगी, बट थोड़ा सा जो मेजोरिटी है वो कम हो जाएगी। तो इसी को बहुत सारे राजनीतिक विज्ञानियों ने, खासतौर पर प्रोफेसर रजनी कोठारी जी ने कांग्रेस सिस्टम कहा है, एक दलीय व्यवस्था का दौर कहा है कि भारत में और बहुत सारी राजनीतिक पार्टियां तो हैं, लेकिन वो राजनीतिक पार्टियां चुनाव में लड़ तो रही हैं बट जीत नहीं पा रही, उनका कोई महत्व ही नहीं है। तो महत्व ही नहीं है तो वो क्या कर रही है राजनीति में। तो वो जो टाइम पीरियड था आज़ादी के बाद 1970 तक का लगभग, वैसे तो 65 तक ही कहते हैं बट मैं 70 तक जोड़ देता हूँ कि 1970 तक का जो दौर था वो कांग्रेस व्यवस्था का दौर था, वो एक दलीय व्यवस्था का दौर था। तो यहीं पर इस वाले पैराग्राफ में हमें यही चीज़ समझाई जाएगी जो मैंने अभी आपको बताया। अगर भारत में आप राज्यों की दलीय व्यवस्था की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं 1970 तक एक ही पार्टी का दबदबा था। रजनी कोठारी कहती हैं कि 1950 से लेकर जो 1960 तक कांग्रेस का दबदबा था, ये कांग्रेस सिस्टम था, कांग्रेस ही देश थी, देश ही कांग्रेस थी। उसका कारण भी था क्योंकि उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू की जो छवि थी, लोगों को लगता था आज़ादी की लड़ाई में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है कांग्रेस ने। इसके अलावा और कोई बड़ा लीडर भी नहीं था। देखो आज अगर मोदी जीत रहे हैं तो क्यों जीत रहे हैं, उसका रीज़न ये नहीं है कि बीजेपी बहुत अच्छा कार्य कर रही है। मोदी जीत रहे हैं इस वजह से जीत रहे हैं क्योंकि विपक्ष के पास कोई बड़ा नेता नहीं है और एक बड़ा नेता होने से काम चलता ही नहीं है। कोई एक ऐसा बंदा नहीं है, कोई एक करिश्माई बंदा नहीं है जो लोगों को विश्वास दिला सके तू मुझ पर विश्वास कर, मैं तुझे आगे ले जाऊंगा। इस वजह से मोदी जीत रहे हैं क्योंकि उसके अलावा और कोई पार्टी नहीं है, ऐसा और कोई नेता नहीं है जो देश को लेकर चल सके।
तो सेम ऐसा उस समय था, ऐसा नहीं था कि कांग्रेस जीत रही है, बात यह थी नेहरू के अलावा और किसी पर लोगों को भरोसा नहीं था, इसी वजह से कांग्रेस जीत रही थी, इसी को कांग्रेस सिस्टम कहा गया। राज्य स्तर पर बात की जाए चाहे केंद्र स्तर पर बात की जाए, हर जगह कांग्रेस की सरकार थी। हालाँकि कुछ जगह पर कुछ और दल भी थे, जैसे कि मैंने हाईलाइट किया है, जैसे केरल में कम्युनिस्ट पार्टी थी, जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस थी। केरल ने 1957 में सरकार भी बनाई सीपीआई ने, हालाँकि दो साल ही सरकार रही, फिर इसकी सरकार गिरा दी गई। इसके साथ साथ अगर हम बात करें, पीएसपी और मुस्लिम लीग ने भी सरकार बनाई। नागालैंड में भी एक गैर कांग्रेस सरकार थी, नागा नेशनल संगठन। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि कांग्रेस का दबदबा तो था, अधिकतर स्टेटों में कांग्रेस सरकार थी, सेंट्रल लेवल पर कांग्रेस की सरकार थी, लेकिन कुछ राज्यों में अन्य दल भी मौजूद थे, इक्का दुक्का। लेकिन 1960 के बाद कांग्रेस के दबदबे में कमी आई और कई स्टेटों में कांग्रेस के अलावा अन्य पार्टियों की सरकार बननी शुरू हुई। जैसे कि 1967 के जब चुनाव हुए पहली बार, जब इंदिरा गांधी जी चुनाव में खड़ी हुई, लाल बहादुर जी की मृत्यु हो चुकी थी, नेहरू जी की मृत्यु हो चुकी थी, तो ऐसे में जब बड़े-बड़े नाम कांग्रेस से हट चुके थे, तो जब 1967 का चुनाव हुआ तो हरियाणा, यूपी, एमपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, मद्रास और केरल में कांग्रेस की सरकार नहीं बन पाई। विभिन्न राजनीतिक दलों की यहाँ पर सरकार बनी। इस प्रकार से भारत में बहुदलीय व्यवस्था शुरू होती है। कारण क्या था? कारण यह था कांग्रेस कई भागों में बट गई। कांग्रेस में से ही बड़े-बड़े नेता अलग हुए, इन्होंने अपनी अलग-अलग पार्टियाँ बना ली और जब इन्होंने अपनी अलग-अलग पार्टियाँ बना ली तो दूसरे क्षेत्रों से इन्होंने चुनाव लड़ा और उस क्षेत्रों में लोग जीत गए। यानी कि देखा जाए तो ये नकली कांग्रेस थी, असली कांग्रेस में से ही, यानी कि कांग्रेस में से ही आप निकले हो और फिर एक अलग पार्टी बना ले रहे हो और अलग पार्टी बना के अब आप चुनाव लड़ रहे हो। जनता मूर्ख है, क्योंकि जनता पता क्या देख रही है, जनता एक बंदे को देख रही है और बंदा बार बार पार्टी चेंज करे जा रहा है और जनता एक ही पार्टी से लड़े जा रही है। एक बंदा लड़ रहा है मैं कांग्रेस से हूँ भैया मार दूँगा, एक बंदा कह रहा है मैं बीजेपी से हूँ मार दूँगा, लेकिन बीजेपी का बंदा निकल कर कांग्रेस में मिल जा रहा है, कांग्रेस का बंदा निकल कर बीजेपी में निकल जा रहा है। आज बीजेपी में जितने नेता हैं उनमें से दस परसेंट नेता कम से कम दूसरी पार्टी से इन्होंने लपेटे हैं। ज्योतिराव सिंधिया जैसे जो लोग हैं, आप देख लीजिए, पहले वो कांग्रेस में थे, आज बीजेपी में, क्योंकि उन्हें नागरिक उड्डयन मंत्रालय मिल गया। तो वो लोग नहीं सोच रहे हैं कि हम कट्टर हैं, जनता सोच रही है कट्टर है, क्योंकि जनता बिना पढ़े पास हो रही है, जनता पेपर से एक दिन पहले पढ़ना चाहती है। तो 1967 के चुनाव में जो कांग्रेस की गुटबंदी कम हुई, मतलब कांग्रेस की जो मेजोरिटी कम हुई, उसका कारण क्या था? कांग्रेस की गुटबंदी, कांग्रेस से ही नेताओं का निकलना और दूसरे दूसरे पार्टियों की स्थापना करना। इसके अलावा अकाल पड़ रहा था, भुखमरी पड़ रही थी, दक्षिण भारत में भाषा से संबंधित विवाद हो रहे थे, बहुत सारी गैर कांग्रेसी पार्टियाँ बनेंगी, ये सब कांग्रेस के अपोजिशन में आ जाएँगी और इसी वजह से कांग्रेस का दबदबा 1970 के बाद धीरे धीरे कम हो जाएगा। अब हम बात कर रहे हैं, अभी तक हमने पढ़ा 1950 से 70 की राजनीति कैसी थी। अगर आपने पहले चैप्टर की वीडियो सुनी है ना, तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत आसान होने वाला है। अगर चीज़ें थोड़ी सी डिफिकल्ट लगे तो पहला चैप्टर आप एक बार फिर से पढ़िए, पहला चैप्टर एक बार फिर से सुनिए, और जहाँ भी आपको दिक्कत आ रही है ना, आप उस चीज़ को हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज कीजिए, आपको वहाँ पर भी ऑडियो रिकॉर्ड करके भेजी जाएगी।
तो देखिए 1970 से 80 की अगर बात की जाए तो यहाँ की राजनीति बड़ी ज़बरदस्त थी। होता क्या है 71 में चुनाव होते हैं और 71 में जब चुनाव होते हैं तो उसके बाद देश में ना व्यवस्थाएँ बिगड़ जाती हैं। इंदिरा गांधी गरीबी हटाओ का नारा देती है, लेकिन गरीबी और तेज गति से बढ़ती है। कारण ये होता है हमारा उस टाइम पे भारत बांग्लादेश से युद्ध होता है, उधर तेल संकट हो जाता है जिसकी वजह से महँगाई बढ़ती है। जनता को लगता है कि ये महँगाई खत्म करना चाहते थे, गरीबी खत्म करना चाहते थे, तो गरीबों को खत्म कर रहे हैं। इधर जो विपक्षी दल होते हैं ना, ये विपक्षी दल बड़े बेकार होते हैं भाई लोकतंत्र में। देखो विपक्षी दलों का काम ये होता है कि पता है वो क्या करें, विपक्षी दलों का काम ये होता है कि वो सरकार की नीतियाँ बताएँ, जो अच्छी नीतियाँ उन्हें अच्छी बताएँ, जो खराब नीतियाँ वो खराब बताएँ। बट पता है विपक्ष आजकल क्या करने लगा है, वो हर नीति को खराब बताता है। सेम ऐसा यहाँ पर भी हुआ, विपक्ष ने रेल हड़ताल करवा दी, गुजरात आंदोलन करवा दिए, बिहार आंदोलन करवा दिए। तो ऐसे में 1975 में आपातकाल लगा। अब जब आपातकाल लगा तो पता क्या हुआ, आपातकाल के बाद जब चुनाव हुए 77 में, तो विपक्षी दलों ने मौके का फायदा उठाया और भारत में पहली बार 1977 में गैर कांग्रेस सरकार बनी। यानी कि 52 की बात करो आप, 57 की बात करो आप, 62 की बात करो आप, 67 की बात करो आप, 71 की बात करो आप, हर बार कांग्रेस जीती। फर्क था तो पहले नेहरू था, अब इंदिरा गांधी। 77 में पहली बार जनता पार्टी की सरकार बनती है। तो जनता पार्टी की जो पहली बार सरकार बनती, इसने कहीं ना कहीं भारत में बदलाव किया। ये 1970 से लेकर 1980 तक की राजनीति की विशेषता है। इस दौरान कई क्षेत्रीय पार्टियों का भी उदय होगा, जैसे कि बीकेडी, जो कि यूपी में एक बड़ी पार्टी बनकर उभरेगी। इसके अलावा संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी भी एक पार्टी बनेगी, जो कि यहाँ पर बताया गया है। यहाँ से यहाँ तक आप पढ़ेंगे सारी चीज़ें आपको यही मिलने वाली हैं। इसके अलावा आपातकाल के बाद भारतीय जनसंघ जो था वो क्या बन गया, जनता दल बन गया। तो जो जनता दल 1977 में मोरारजी देसाई की सरकार बनी थी, उसमें भारतीय जनसंघ थे, भारतीय लोकदल थे, कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी थी। यूपी में चौधरी चरण सिंह जी ने पहले पार्टी बनाई जनता दल, उसके बाद उन्होंने दलित मजदूर किसान पार्टी बनाई, फिर अंत में लोकदल बनाया। तो चौधरी चरण सिंह जो कि एक कृषि आधारित व्यक्ति थे, इन्होंने कृषि से रिलेटेड बहुत सारे पार्टीज की स्थापना की, जैसे कि तीन यहाँ बताया भी गया है। 1979 में लोकदल खत्म हो गया और जनता दल ने इसका स्थान ले लिया। इसी प्रकार से पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश में दो दलीय व्यवस्था रही। यहाँ पर मोस्टली बीजेपी या कांग्रेस जीतती थी, लेकिन आगे चलकर पंजाब में बहुदलीय व्यवस्था हो गई, क्योंकि पंजाब में तीन दल हो गए। एक अकाली दल बहुत फेमस था, जैसा कि आप न्यूज़ में देखते होंगे, और बीजेपी कांग्रेस को आप जानते ही हो। लेकिन आज आम आदमी पार्टी की सरकार है पंजाब में। महाराष्ट्र में इसी प्रकार से शिवसेना है। तो इस प्रकार से 1970 के बाद बहुत सारी पार्टियाँ धीरे धीरे आने लगी और कांग्रेस का प्रभाव धीरे धीरे भारतीय राजनीति से क्या होने लगा, लगभग लगभग खत्म होने लगा। अब हमारे यहाँ चैप्टर में बताया जाएगा 1990 के बाद भारत में राज्यों की राजनीति कैसी रही। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल बताए जाएँगे, जैसे यूपी, बिहार और तमिलनाडु का। तो देखो, जब हम 1990 की बात करते हैं तो पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था 1990 के बाद का जो टाइम पीरियड था ना, ये बड़ा ज़बरदस्त था।
ये टाइम पीरियड था आर्थिक सुधारों का, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में हमने वैश्वीकरण की नीति अपनाई, उदारीकरण की नीति अपनाई, प्राइवेटाइजेशन की नीति अपनाई, यानी कि निजीकरण की। जब उस समय मनमोहन सिंह जी गवर्नर थे और नरसिम्हा राव उस समय हमारे प्रधानमंत्री थे। इसके अलावा देखो, आर्थिक सुधारों के लिए टाइम पीरियड जाना जाता है 1990 के बाद। एक चीज़ के लिए और टाइम पीरियड जाना जाता है ये। पता क्या हुआ था उन्नीस सौ नब्बे के बाद? हमारे यहाँ कभी ना फिक्स सरकार नहीं बनी। ऐसे छः महीने, आठ महीने, एक साल के लिए प्रधानमंत्री बन रहे थे लोग। अगर आपने ट्वेल्थ में पॉलिटिकल पढ़ी होगी तो आपको पक्का याद होगा कि 1989 में वीपी सिंह की सरकार बनी, फिर चंद्रशेखर जी की सरकार बनी एक साल में, फिर नरसिम्हा राव की सरकार बनी, फिर एच डी देवेगौड़ा की सरकार बनी, फिर इंद्र कुमार गुजराल की सरकार बनी, फिर अटल जी की सरकार बनी। ये सभी सरकारें जो बनी ना, ये अपना टाइम पीरियड ही नहीं पूरा कर पाई। दो साल, एक साल, तीन साल, छः महीने, आठ महीने, ऐसे प्रधानमंत्री बने हमारे देश में, अगर आप उस टाइम पीरियड को देखोगे तो। तो ऐसे में भारत में बहुत सारे राजनीतिक दल आए। उसका कारण ये था, भारत एक विभिन्नताओं भरा देश है। ऐसे में यहाँ पर धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, भाषा के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर राजनीतिक दल बनते रहते हैं। और इन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे की राजनीति को पूरी तरीके से प्रभावित कर दिया और यहीं से शुरुआत होती है हमारे यहाँ पर बहुदलीय राजनीति की, यानी कि बहुत सारे दल मिलकर राजनीति को प्रभावित करने शुरू कर देंगे। तो चलिए पहला एग्जाम्पल देखते हैं हम उत्तर प्रदेश का, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो उन्नीस, उन, पहले यहाँ पर कांग्रेस का ही दबदबा था। 1980 में एक बड़ी पार्टी बनी यहाँ पर बीएसपी, बहुजन समाजवादी पार्टी। जैसे कि आपने सुना होगा बीएसपी की क्या पहचान, नीला झंडा, हाथी निशान, और बहुत बड़ा नाम है यहाँ पर मायावती का। मायावती वैसे तो पांच बार, लेकिन 1990 से लेकर 2010 के बीच में चार बार यहाँ पे सीएम बन चुकी थी। बहुजन समाजवादी पार्टी की बात की जाए तो ये दलित वर्ग को अपनी तरफ आकर्षित करती है। बीएसपी हालांकि ओबीसी और महिलाओं और धार्मिक अल्पसंख्यक जो हैं, जो माइनॉरिटीज़ हैं, इनको अपना विचारधारा मानती है, लेकिन फिर भी सबसे ज़्यादा जो इसे प्रभावित किया है वो दलित राजनीति ने किया है। बीएसपी के अलावा अन्य कुछ राजनीतिक दल भी हैं यूपी में जिनकी स्थापना होती है आगे चलकर, जैसे समाजवादी पार्टी, जनता दल जिसकी स्थापना 88 में होती है। इसके बाद अजीत सिंह के नेतृत्व में आरएलडी और मुलायम सिंह यादव के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी आती है यूपी में। तो हम बात कर रहे हैं कि यूपी में कौन-कौन से राजनीतिक दल अब तक महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुके हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर कांग्रेस ही थी, फिर उसके बाद बीएसपी आई यानी कि बहुजन समाजवादी पार्टी, जिसमें मायावती का नाम रहा, पांच बार वैसे सीएम बन चुकी हैं यूपी की। इसके बाद हमने देखा मुलायम सिंह यादव की समाजवादी पार्टी है। इसी प्रकार से आरएलडी है, अजीत सिंह की पार्टी है। तो ऐसे में जो पार्टियां उठती गई तो कांग्रेस का प्रभाव तो धीरे धीरे कम होता गया। ज़्यादातर जात जो दल बने वो जाति के आधार पर ही बने हैं। जैसे एक पार्टी है अपना दल, जिसकी स्थापना करी थी सोनेलाल पटेल ने। आगे चलकर उनकी बेटी थी अनुप्रिया पटेल, और ये फिर आगे चलकर बीजेपी से मिल गई, एनडीए से मिल गई, और ये मंत्री भी बनी वहाँ पर मोदी जी की सरकार में। तो आगे चलकर क्या हुआ, और भी पार्टियां थी जिन्होंने ये महसूस हुआ कि हमें सही से सत्ता नहीं मिल रही है, तो उन्होंने भी पार्टियां अलग अलग करके छोटी छोटी पार्टियां बना ली। तो यूपी की बात की जाए तो यूपी में कुल मिलाकर जो पार्टियां हैं वो कांग्रेस है, बीजेपी है आज के टाइम पे, और बीएसपी है, समाजवादी पार्टी है, आरएलडी है। तो ये कुछ पार्टियां ऐसी हैं जो यूपी की राजनीति को समय समय पर प्रभावित करती हैं। अब हम बात करते हैं बिहार की। जैसे आप बिहार में जाओगे तो शुरुआत में तो कांग्रेस ही है, लेकिन आज की डेट में आरजेडी, तो 1990 के बाद बिहार में भी बहुदलीय व्यवस्था थी। आरजेडी की बात करो आप, लालू जी की, जेडीयू की बात करो, एलजेएसपी की बात करो, बीजेपी की बात करो, कांग्रेस की बात करो, और असंख्य छोटे छोटे दल यहाँ मौजूद हैं। जैसे कि हिंदुस्तान आवाम मोर्चा, जिसकी स्थापना जीतन राम मांझी ने करी, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी जिसकी नेता उपेंद्र कुशवाहा हैं। तो ऐसे में पार्टियों के नाम बदलते रहते हैं, एजेंडा बदलते रहते हैं, और कई बार ये गठबंधन में भूमिका निभाती भी हैं, कई बार ये गठबंधन में भूमिका निभाती भी नहीं है। आरजेडी जैसे कि लालू प्रसाद यादव इसके नेता हैं, जबकि जेडीयू जिसके नेता नीतीश कुमार हैं, एलजेपी जिसके नेता रामविलास पासवान थे। तो ये पार्टियाँ लगातार बिहार की राजनीति में अपनी भूमिका अदा करती रहती हैं, जो ये बताती हैं कि भारत में बहुदलीय व्यवस्था का दौर है। आगे तमिलनाडु का एग्जाम्पल दिया है चैप्टर में। तमिलनाडु में भी बहुदलीय व्यवस्था है। 2020 में तमिलनाडु के कुछ दलों के नाम जैसे डीएमके, एआईडीएमके, पीएमके, ये पार्टियाँ कैसी थी, मैं इनकी थोड़ी सी और अच्छी हिस्ट्री बताता हूँ आपको। हुआ क्या था, आज़ादी के बाद दक्षिण भारतीय लोगों को ये लगता था, खासतौर पर यहाँ पर एक व्यक्ति थे ई वी रामास्वामी, इन्हें लगता था कि ना जो नॉर्थ इंडिया वो विकास कर रहा है, जबकि साउथ इंडिया विकास नहीं कर रहा। नॉर्थ इंडिया की जो कल्चर है वो साउथ इंडिया पे थोपे जा रहे हैं, क्योंकि साउथ इंडिया की जो भाषा है वो अलग भाषा है और यहाँ के लोगों को बोला जाता है द्रविड़। तो इनका ये मानना था हमारी एक अलग पहचान होनी चाहिए, हम पे हिंदी थोपी जा रही है। तो हिंदी के विरोध में इन लोगों ने आंदोलन शुरू किया और यहाँ से एक पार्टी बनी डीएमके, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम। इस पार्टी को बनाया सी अन्नादुरै ने और ये इस पार्टी ने हिंदी के विरोध में आंदोलन चलाया, जिसकी वजह से रातों रात साउथ इंडिया में फेमस हो गई। और 1967 के चुनाव में ये इसमें से बड़े बड़े नेता जीते और इन्होंने ही कांग्रेस को हराने की शुरुआत करनी शुरू कर दी। आगे चलकर डीएमके दो भागों में बढ़ गई, एक तो डीएमके रही और दूसरा बना एआईएडीएमके। दोनों पार्टियाँ मिलकर साउथ इंडिया की राजनीति को प्रभावित करती हैं। कुल मिलाकर डीएमके एआईडीएमके का इस समय वहां पर दबदबा है। तो तमिलनाडु, बिहार और यूपी में किन किन दलों की सरकारें बनी है, उन्होंने किस प्रकार से राजनीति को प्रभावित किया है, तो इससे पता चलता है कि भारत के राज्यों में द्विदलीय व्यवस्था है, लेकिन वो बहुदलीय व्यवस्था है। लेकिन अब हम कुछ राज्य ऐसे पढ़ने वाले हैं जहां पर राज्यों में सिर्फ दो दलीय व्यवस्था है, जैसे राजस्थान और पंजाब। राज जैसे आपने यूपी के बारे में पढ़ा, बिहार के बारे में पढ़ा, इसके साथ साथ आपने तमिलनाडु के बारे में पढ़ा कि वहाँ बहुत सारे दल हैं। लेकिन जब आप राजस्थान की बात करोगे, जब आप बंगाल पंजाब की बात करोगे, तो यहाँ पे दो ही पार्टियाँ मिलेंगी आपको। जैसे कि राजस्थान में मिलेगी आपको बीजेपी या कांग्रेस, जबकि पंजाब में आपको मिलेगा बीजेपी कांग्रेस पहले थी, अब हो गई है अकाली दल, बीजेपी कांग्रेस, और फिर अब आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है, तो अब वहाँ पर चार दल हो गए हैं। तो देखा जाए तो पंजाब जब किताब अपडेट होगी तो पंजाब भी बहुदलीय व्यवस्था में चला जाएगा। तो यहाँ पर भी पंजाबियों और सिखों का, माफ़ कीजिएगा, पंजाबियों और जाटों का जो दबदबा रहता है। राजस्थान में जो सरकार रहती है मोस्टली राजपूतों और ब्राह्मणों का दबदबा रखती हैं, और जो छोटी छोटी जातियाँ हैं इनको यहाँ पर दबदबा नहीं मिल पाता है, इनको यहाँ पर प्रभाव नहीं मिल पाता है। राजस्थान में कांग्रेस और बीजेपी समय समय पर अपनी सरकार बनाती रहती है और यहाँ पर जाट, राजपूत और ब्राह्मणों का दबदबा है। जबकि पंजाब में तीन पार्टियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज करी है। मैंने ये सारी चीज़ें हाईलाइट कर रखी हैं, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट लेकर लिख भी सकते हो, जैसे कि अकाली दल, कांग्रेस और बीजेपी।
तो भारत का जो पार्टी सिस्टम है ये इस चैप्टर में बताया गया। 1990 के बाद भारत में दलीय व्यवस्था की विशेषता बताइए। तो आप यहाँ पर पहले क्या बताओगे, 1990 का दशक आर्थिक सुधारों का दशक था, और ऐसे में बहुत सारी पार्टियाँ यहाँ पर बनती हैं। फिर आप थोड़ा सा यूपी के बारे में, थोड़ा सा बिहार के बारे में, थोड़ा सा तमिलनाडु के बारे में, थोड़ा सा राजस्थान के बारे में, थोड़ा सा पंजाब के बारे में छोटे छोटे पैराग्राफ लिखकर समझाओगे और अंत में एक अपना सारांश दोगे, कंक्लूजन दोगे। तो इस चैप्टर से कोई भी प्रश्न बनते हैं तो I hope से इन प्रश्नों का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। कह रहा है कुछ राज्यों में छोटे दल या एक ही दल उभरे हैं, क्यों? तो शायद वहां पर एक जैसी विचारधारा रही, वहां के लोगों ने भाषा के आधार पर, संस्कृति के आधार पर उन दलों का निर्माण किया। जैसे असम में असम गण परिषद, नागालैंड की बात कर लो आप, मिजो नेशनल फ्रंट की बात कर लो, कश्मीर की बात कर लो आप। यहाँ पर एक लोगों का ये मानना है कि एक ही पार्टी जो है वो हमारी विचारधारा, हमारे कल्चर को फॉलो अप कर सकती है, यही पार्टी हमें आगे बढ़ा सकती है, इस वजह से वहाँ पर एक ही पार्टी रही। पंजाब में मोस्टली अकाली दल। लेकिन जब लोग थोड़े से शिक्षित हो जाते हैं, एजुकेटेड हो जाते हैं, तो उन्हें संस्कृति का खतरा नहीं, मनुष्य का खतरा महसूस होता है, और ऐसे में वो एक ऐसी पार्टी को चूज करना चाहते हैं जो एक शांतिपूर्वक रूप से इंसान को जीवन जीने दे। तो जब आप भारत का पॉलिटिकल सिस्टम देखते हो, भारत का पार्टी सिस्टम देखते हो, तो आपको ये पता चल जाता है कि भारत की राजनीति अन्य देशों की तरह नहीं है। भले ही हम यहाँ बैठकर ये बोल दें कि चाइना जैसे हम क्यों नहीं बन पा रहे हैं, अमेरिका जैसे हम क्यों नहीं बन पा रहे हैं, क्योंकि हमारा सिस्टम अलग है। हम चाहकर भी उस सिस्टम को अडॉप्ट नहीं कर सकते, क्योंकि चाइना में एक ही धर्म, एक ही संस्कृति, एक ही भाषा के लोग हैं, लेकिन हमारे यहाँ बहुत सारी संस्कृति, बहुत सारी भाषा, बहुत सारे धर्म के लोग हैं। तो ऐसे में जब हम कंपैरिजन करते हैं तो कंपैरिजन का एक बेस भी होना चाहिए, इसलिए पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है भाई। देखो, तो इसलिए पढ़िए, और ना सिर्फ पढ़िए बल्कि बहुत ज़्यादा पढ़िए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है सभी लेक्चर आपको समझ में आ रहे होंगे।